दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं एक कटोरी सूजी से नाश्ता बनाने। एक कटोरी हम सूजी ले लिए हैं, मिक्सर जार में ऐसे हम डाल दे रहे हैं। और इसमें हम डालेंगे दही। छोटी कटोरी से पौन कटोरी करीब दही है, इसको हम डालेंगे इसमें। दोस्तों, जिस कटोरी से हम सूजी लिए हैं, उसी कटोरी से हम एक कटोरी इसमें पानी डालेंगे और हम इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे करीब दो चम्मच। इससे सॉफ्ट और अच्छी पकता नहीं है, बहुत अच्छे से ये पेस्ट बन जाता है। अब हम जा रहे हैं इसका पेस्ट बनाने। तो दोस्तों देखिए, ये पेस्ट बन चुका है। अब हम इसको इस बर्तन में निकाल लेते हैं ऐसे। पूरा हम अच्छे से इसको ऐसे निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी, छोटा चम्मच है, बहुत बड़ा चम्मच नहीं है। और इसमें डालेंगे नमक और इसमें डालेंगे हम कच्चा जीरा, भी थोड़ा ही सा डाल रहे हैं। और इसमें डा, इसमें डालेंगे हम खाने वाला इनो, एक पैकेट हम इनो डाल देंगे। इसको हम बढ़िया से इसको इस तरीके से फेंट ले रहे हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुटा हुआ मिर्चा, ये थोड़ा सा हल्का हल्का सा दिखेगा लाल लाल दूर दूर, तो इसमें अच्छा लगेगा। तो ऐसे हम इसको मिक्स कर ले रहे हैं बढ़िया से। देखिए मिक्स हो गया है। अब हम लेते हैं एक टिफ़िन, बड़ा सा ये है। अब इसमें हम लगाएंगे तेल। तो इस तरीके से हम इस टिफ़िन में पूरा तेल लगा देते हैं। इसे साइड साइड लगा देंगे तो चिपकेगा नहीं, इसको निकालेंगे तो बहुत अच्छे से निकल जाएगा। तो देखिए ऐसे हम बढ़िया से तेल लगा दिए हैं। अब हम इसको इस तरीके से इसमें पलट लेंगे। तो अच्छे से थोड़ा सा जो बर्तन में लगा है इसको निकाल लेते हैं, नहीं तो फालतू में बर्बाद होगा ये। तो ऐसे हम निकाल लिए हैं। अब हल्का सा बर्तन को हम ऐसे कर देंगे ताकि अच्छे से ये बैठ जाएगा। और फिर हम एक कुकर लिए हैं, कुकर को गैस पे चढ़ा दिए हैं। इसमें थोड़ी सी पानी डाले हैं और एक छोटा सा प्लेट रखे हैं। प्लेट में थोड़ा पानी डाल दिए तो ये तैरेगा नहीं इधर उधर, तो अभी एक जगह ये अस्थिर रहेगा। तो इसी के ऊपर अब हम इस बैटर को रख देते हैं। तो ऐसे हम इसमें रख दिए हैं कुकर में। कुकर मेरा थोड़ा सा मुंह से इसका बड़ा है तो इसमें टिफ़िन आ चुका है। अब हम इसको ढक्कन से इस तरीके से ढक देंगे। इसको मीडियम आंच पे करीब करीब 10 मिनट तक हम इसको पकाएंगे। फिर हम आगे देखते हैं कैसा ये बना है। तो इस तरीके से हम रख दिए हैं इस पर और ऊपर से हल्का हल्का हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे देखने में कलर सुंदर लगता है और बहुत अच्छा लगता है। अब इस तरीके से हम ढक्कन लगा देते हैं। करीब करीब 10-15 मिनट के लिए इसको मीडियम आंच पे रख देंगे। फिर देखते हैं आगे कैसा ये पका है।
तो हम ढक्कन हटाकर देखते हैं कि अभी कैसा बना है। वाह, कितना बढ़िया बना है। ये देखिए फूल भी गया है, जैसा चाहिए वैसा। तो ऐसे ही ये बनेगा। इसमें चाकू डाल के भी देख लेते हैं कि ये अच्छे से पका है कि नहीं। वाह, देखिए ये पक चुका है, चाकू में भी नहीं लगा है। अब हम इसको इसमें से निकालेंगे। तो इसको थोड़ा सा दो तीन मिनट के लिए पंखा चला के पंखे के नीचे रख देंगे तो ये अच्छे से नॉर्मल हो जाएगा, सेट भी हो जाएगा। तब हम इसको दूसरे बर्तन में पलटते हैं। इसको इस तरीके से एक प्लेट लिए हैं, प्लेट में हम इसको पलट देते हैं। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से बन के तैयार हो गया है। अब इसको आपको मन करे तो फ्राई कर लीजिए और मन करे तो ऐसे ही इसको काट के पीस पीस में खा लीजिए।